गाइस आज की वीडियो में हम capcut वीडियो एडिटर को डाउनलोड करना सीखेंगे बिना किसी VPN software का यूज किए एंड बिना किसी थर्ड पार्टी वेबसाइट के। जैसा कि आप सब जानते हो capcut वीडियो एडिटर इंडिया में बैन है और बिना किसी VPN के आप इसे डाउनलोड नहीं कर सकते हो। लेकिन इस वीडियो को देखने के बाद आपको किसी भी VPN software की जरूरत नहीं पड़ेगी, आप बिना किसी VPN के capcut को डाउनलोड एंड यूज कर सकते हो। तो गाइस capcut को डाउनलोड करना काफी ईजी है। इसके लिए आप सबके PC में माइक्रोसॉफ्ट स्टोर होगा, आपको सिंपली माइक्रोसॉफ्ट स्टोर को ओपन कर लेना है। उसके बाद आपको आना है सर्च बार पे। सर्च बार पे आने के बाद आपको यहाँ पे capcut टाइप करना है। जैसे आप इसे लिख लोगे इसके बाद आपको इसे सर्च कर देना है। सर्च करने के बाद बहुत कम चांस होती है कि आपको यहाँ पे capcut वीडियो एडिटर देखने को मिलेगा। अगर आपको यहाँ पे capcut वीडियो एडिटर देखने को मिलता है तो आपको सिंपली इसे इंस्टॉल कर लेना है। लेकिन मैक्सिमम केस में अगर आप इंडिया से हो तो आपको यहाँ पे capcut वीडियो एडिटर कहीं भी देखने को नहीं मिलेगा। इसके लिए आपको VPN को कनेक्ट करके ही इसे डाउनलोड करना पड़ता है। लेकिन इस वीडियो पे मैं आपको एक छोटी सी ट्रिक बताऊंगा जिसकी हेल्प से आप बिना किसी VPN के capcut को डाउनलोड कर सकते हो। तो अभी आपको माइक्रोसॉफ्ट स्टोर को क्लोज कर लेना है। उसके बाद आपको आना है अपने स्टार्ट मेन्यू पे। स्टार्ट मेन्यू पे आने के बाद आपको सेटिंग्स को ओपन करना है। उसके बाद यहाँ पे आपको आना है सर्च बार और फाइंड अ सेटिंग्स ऑप्शन पे। यहाँ पे आपको कंट्री लिखना है। उसके बाद नीचे आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा एक ऑप्शन चेंज your country और रीजन, आपको इस पे क्लिक करना है। इस पे क्लिक करने के बाद राइट साइड में इसकी सेटिंग्स ओपन हो जाती है। उसके बाद आपको यहाँ पे स्क्रॉल करके नीचे जाना है। नीचे आपको रीजन देखने को मिलेगा, कंट्री और रीजन यहाँ पे है। यहाँ पे बाय डिफॉल्ट इंडिया सेट रहती है। आपको यहाँ पे यूनाइटेड स्टेट को सिलेक्ट करना है। इसके लिए आपको अपने कीबोर्ड पे यू की को प्रेस करना है। Then आप आ जाओगे you later पे। यहाँ पे आपको यूनाइटेड स्टेट को सिलेक्ट करना है। उसके बाद आपको इस पेज को क्लोज कर देना है। इसे क्लोज करने के बाद अगेन आपको अपने माइक्रोसॉफ्ट स्टोर को ओपन करना है। उसके बाद आपको फिर से आना है सर्च बार पे। Then आपको यहाँ पे capcut लिख के फिर से सर्च कर देना है। जैसे आप capcut लिख के सर्च कर दोगे तो इस बार आपको यहाँ पे capcut देखने को मिलेगा और आप इसे इजीली यहाँ से इंस्टॉल कर सकते हो। इसके लिए सिंपली आपको इस पे क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पे आपको इंस्टॉल का बटन दिखेगा, आपको सिंपली इंस्टॉल पे क्लिक करना है। उसके बाद ये डाउनलोड होती है, then install होती है। उसके बाद जैसे ये कंप्लीट हो जाएगी यहाँ पे लिखा आएगा इंस्टॉल्ड। उसके बाद आपको सिंपली माइक्रोसॉफ्ट स्टोर को क्लोज कर लेना है। माइक्रोसॉफ्ट स्टोर को क्लोज करने के बाद आपको यहाँ पे capcut देखने को मिलेगा। आपको सिंपली इस पे डबल क्लिक करके इसे ओपन कर लेना है। उसके बाद यहाँ पे कुछ टेस्टिंग होती है कि ये आपके PC में रन करेगा या नहीं। यहाँ पे आप देख सकते हो मेरे केस में लिखा आ रहा है your computer can run CapCut smoothly. आपको सिंपली नीचे कंफर्म पे क्लिक करना है। कंफर्म पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे इसके टर्म्स एंड कंडीशन आ जाते हैं, आपको इसे एक्सेप्ट कर लेना है। उसके बाद यहाँ पे आपको साइन इन कर लेना है। लेकिन मैं आपको सिर्फ दिखाने के लिए कर रहा हूँ, इसीलिए मैं यहाँ पे न्यू प्रोजेक्ट को ओपन कर लेता हूँ। उसके बाद यहाँ पे आपके सामने capcut का मेन विंडो जो है वो ओपन हो जाएगा, जहाँ पे हमारी एडिटिंग होती है। उसके बाद आप यहाँ पे इजीली अपने वीडियो को एडिट कर सकते हो। आप यहाँ पे ट्रांजिशन लगा सकते हो।
यहाँ पे एक कॉमन एरर आती है, नेटवर्क एरर। अगर ये एरर आपको देखने को मिलता है, मैक्सिमम केस में बिना VPN के आपको ये एरर देखने को मिलेगा। इसे आप काफी इजीली सॉल्व कर सकते हो। इसके ऊपर मैंने ऑलरेडी एक वीडियो बना के रखा है जो आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन पे मिल जाएगा, या फिर आप चैनल पे विजिट करके देख सकते हो। वहां पे सिंपली एक फ्री VPN को सेटअप करना पड़ता है, कोई भी सॉफ्टवेयर को इंस्टॉल करने की जरूरत नहीं पड़ती है। एंड सिंपली आप यहाँ पे VPN को कनेक्ट कर सकते हो। मैंने ऑलरेडी इसे सेटअप करके रखा है, तो मैं VPN पे जाता हूँ। उसके बाद सिंपली यहाँ पे VPN 1 पे क्लिक करके कनेक्ट पे क्लिक करता हूँ। उसके बाद हमारी VPN यहाँ पे कनेक्ट होना स्टार्ट हो जाती है। जैसे ये कनेक्ट हो जाती है, यहाँ पे देखने को मिलेगा कनेक्टेड। उसके बाद आपको CapCut पे आना है, then यहाँ से क्लिक टू ट्राई अगेन पे क्लिक करना है। उसके बाद आपके जितने भी ट्रांजिशन इफेक्ट थे वो सारे वापस आ जाएंगे और CapCut में जितने भी फीचर्स होते हैं वो सारे वापस यहाँ पे आ जाएंगे। इसके बाद आप इसे वीडियो पे कहीं पे भी लगा सकते हो सिंपली ड्रैग एंड ड्रॉप करके। तो गाइस ये पूरा प्रोसेस था कि आपको CapCut को कैसे डाउनलोड करना है, अगर नेटवर्क एरर आती है तो उसे कैसे सॉल्व करना है। अभी हमारी वीडियो खत्म नहीं हुई है, हमने जो कंट्री को चेंज किया था उसे भी ठीक करना होगा, वरना टाइमिंग में एरर आती है। तो इसके लिए आपको CapCut को कट कर लेना है। CapCut को कट करने के बाद आपको आना है स्टार्ट मेन्यू पे, then आपको यहाँ से सेटिंग्स को ओपन करना है। सेटिंग्स को ओपन करने के बाद आपको यहाँ पे आना है फाइंड अ सेटिंग्स पे। उसके बाद यहाँ पे आपको कंट्री लिखना है। कंट्री लिखने के बाद नीचे आपको जाना है चेंज your country और रीजन पे। इस पे आने के बाद आपको स्क्रॉल करके नीचे जाना है। नीचे आपको कंट्री और रीजन पे यूनाइटेड स्टेट देखने को मिलेगा। इसे आपको फिर से इंडिया सेट कर लेना है, जो हमारे बाय डिफॉल्ट सेट था। इंडिया सेट करने के बाद आपको इसे कट कर देना है। कट करने के बाद आपका सारा काम यहाँ का हो चुका है। एंड गाइस ये पूरा प्रोसेस था CapCut को डाउनलोड करने का। I hope आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। यदि इस वीडियो से आपकी हेल्प हुई है तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, वीडियो को भी एक लाइक कर देना। अगर कोई एरर वगैरह आती है तो आप नीचे कमेंट कर सकते हो। तो चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए सेफ रहें, सुरक्षित रहें। Thanks for watching.